Very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग फिर से एक बार डिस्कस करने वाले हैं UPHESC यानी उत्तर प्रदेश असिस्टेंट प्रोफेसर वैकेंसी के रिगार्डिंग बात करेंगे। हालांकि ये वैकेंसी 2022 की हम लोग 24 में बात कर रहे हैं और इस वैकेंसी की पहली साथियों कह सकते हैं सुलझ सुलझती हुई नज़र नहीं आ रही है। एडवर्टीजमेंट नंबर 51 के लिए उतने दिनों तक इंतजार क्या हो रहा था, नया आयोग बनेगा और एग्जाम ले लिया जाएगा। कभी-कभी तो ऐसी भी बातें चली कि नहीं पुराना आयोग एग्जाम तो ले ही सकता है, नई वैकेंसी है नहीं, वो एग्जाम ले सकती है। चलो बात आगे बढ़कर आई कि नहीं नया आयोग ही सब कुछ कराएगा। अब नया आयोग आपका मार्च में ही गठन हो चुका है, हालांकि अस्थायी चेयरमैन नहीं मिला है, फिर भी जो कोरम होता है 12 वो मिल चुका है और अस्थायी चेयरमैन यानी अध्यक्ष भी मिले हुए हैं, सेक्रेटरी भी मिले हुए हैं। तो आराम से एग्जाम डेट को कह सकते अनाउंस किया जा सकता था, लेकिन अभी तक अनाउंस नहीं किया जा रहा है। तो कहाँ पर चूक हुई है, बिग मिस्टेक्स, और क्या हमें करना है, क्या फिर से रेडी हो जाना है, क्या चीज़ के लिए रेडी होना है, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। टोटल पोस्ट कितनी है, 1017, और सभी पोस्ट परमानेंट है। एग्जाम बेस्ड सिलेक्शन होता है, आप अवगत हैं, लेकिन एग्जाम डेट ही नहीं दिया जा रहा है ना। सबसे बड़ी बात है कि एग्जाम का डेट ही नहीं दिया जा रहा है। फॉर्म आपका कब का लिया जा चुका है, डेढ़ से पौने दो साल होने लगे और सारी चीज़ें कंप्लीट हैं। तो चलिए कोई एक अच्छी न्यूज़ यहाँ पर छपी है, उसी न्यूज़ के रिगार्डिंग यहाँ पर सच्चाई को हम लोग कवर करेंगे। अभी जो सच है उसको देखेंगे। चयन आयोग में इसी माह हो सकती है अस्थायी अध्यक्ष की नियुक्ति। जैसा मैंने पहले ही कह दिया कि चयन आयोग जो बना है ना उत्तर प्रदेश में, प्राथमिक से लेकर एडेड माध्यमिक, एडेड उच्च महाविद्यालयों, अल्पसंख्यक कॉलेजों, तकनीकी शिक्षण संस्थान में शिक्षकों की भर्ती के लिए गठित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग जो बना है, इसमें चेयरमैन जो है अभी क्या है, अस्थायी है, टेम्प्रोरी है, प्रभार में है, प्रभार में, ठीक है। अब तो permanent जब तक चेयरमैन नियुक्त नहीं होते हैं तो बड़े काम नहीं हो पा रहे हैं, इसीलिए इसी महीने अध्यक्ष की नियुक्ति होगी। आपको ये लग रहा सर ये तो न्यूज़ बहुत पहले से चल रहा है ना, ओल्ड न्यूज़ है, इस प्रकार की बातें बहुत दिनों से सुन रहे, लेकिन होता तो कुछ नहीं है। हाँ दोस्तों, नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि आप जानते हैं कि 2022 में विधानसभा चुनाव हुआ था और अगला कार्यकाल इसका कब है, 2027 में, यानी इनका अभी विधानसभा चुनाव में से जाना नहीं है। लोकसभा चुनाव था 2024 में, यह एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी था। बहुत मिस्टेक, बड़ा मिस्टेक हुआ स्टूडेंट्स की तरफ से, स्टूडेंट्स यूनियन की तरफ से। 2024 के लोकसभा चुनाव में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर सरकार पे बना देना था, प्रोटेस्ट बहुत तगड़े तरीके से करना था ताकि एग्ज़ाम वो ले लें। लेकिन अभी क्या हो गया ना, यूपी में बीजेपी की करारी हार हुई है। इसके बाद दोस्तों हार तो हुई है और उसके बाद ये सदमे में है, सरकार अभी सदमे में है और सरकार इससे धीरे धीरे उभर रही है। और इसके लिए जो सरकार है वो अभी बिल्कुल कूल एंड काम मूड में है और धीरे धीरे अपने कार्य को करना चाहती है, क्योंकि उसे पता है कि अगर थोड़ी सी कहीं चूक होगी तो आने वाले चुनाव में और बहुत बड़ा लॉस हो, हो सकता है बीजेपी को। इसीलिए अब सरकार का यूपी में प्रयास यही है कि अब जो भी आगे कार्य होगा वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन और विवाद रहित होगा, इस प्रकार का प्रयास है। और इसीलिए अभी कह सकते हैं यहाँ पर ये कह सकते हैं बहुत ज़्यादा स्पीड से काम नहीं होने वाला है और काम को लेट से किया जाएगा, थोड़ा ठोक बजा कर किया जाएगा ताकि कहीं आगे चलकर कोई विवाद ना खड़ा हो। तो इसीलिए यहाँ पर विलंब हो रहा है। और विधानसभा चुनाव अगर इसी साल रहता तो फिर होता जल्दी। लोकसभा चुनाव में प्रेशर बनाना था स्टूडेंट के द्वारा, नहीं बन पाया, खैर कोई बात नहीं। लेकिन अब अब अभी चुनाव में इन्हें सरकार को जाना है नहीं, इसलिए काम धीरे धीरे हो रहा है, ऐसा नहीं काम नहीं हो रहा है। अब चयन आयोग के अस्थायी अध्यक्ष के लिए आवेदन ले जा चुके हैं, इसी महीने उसकी नियुक्ति भी किए जाने का प्लान है। यानी जो कार्य है वो चल रहा है, लेकिन जिस गति से चलना चाहिए वो नहीं चल रहा है। तो ये तो रही सिचुएशन। अब बात करते हैं एग्जाम्स कब आपका हो सकता है, एग्जाम्स आपका कब हो सकता है, इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो साथियों एग्ज़ाम जो आपका होना है तो ये आपका जो मेरा ओपिनियन कहता है अक्टूबर नवंबर चला जाएगा, क्योंकि अभी अनाउंस अभी तक इन्होंने किया नहीं, तो अब लेट हो जाएगा, अब लेट हो जाएगा, इसलिए एग्ज़ाम आपका अक्टूबर और नवंबर तक जा सकता है। तो एग्ज़ाम्स अक्टूबर या नवंबर, आप इसी को टेंटेटिव डेट्स मानकर इसी के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। एग्ज़ाम्स आपका अक्टूबर या नवंबर में होने के पूरे चांसेस हैं। और इसके पहले भी हो जाता अगर यूपी में विधानसभा चुनाव इस साल रहता तो। अभी चुनाव है नहीं, सरकार कह सकते बिल्कुल रिलैक्स मोड में है और कार्यों को बिल्कुल अच्छे तरीके से सोच समझ के आगे लेकर जाना चाहती है, ताकि जो आने वाला समय है, जो हार हुई बीजेपी की, उसको भरपाई किया जा सके धीरे धीरे। और फिर जब कह सकते हैं कि आने वाले समय में विधानसभा चुनाव जब हो तो वहाँ फिर से पूर्ण बहुमत की बीजेपी की सरकार बने। इसी प्रयास में अभी से ये लोग कार्य कर रहे हैं। इसीलिए वैकेंसी अभी न्यू भी आने वाली है और पुराने का एग्जाम्स भी लिया जाएगा। थोड़ा आप लोग पेशेंस रखें, धैर्य रखें, अपने प्रिपरेशन को लगातार करते रहें, क्योंकि आप जानते हैं slow and steady wins the race. कछुआ ही रेस जीतता है, खरगोश उछल कूद करके सो जाता है। आपको खरगोश बनकर उछल कूद करके सोना नहीं है, बल्कि आपको कछुआ बनकर धीरे धीरे अपनी तैयारी को करते रहना है, ताकि जब एग्जाम्स का डेट अनाउंस हो आप आराम से एग्जाम दे के आ जाएं, आपके अंदर जरा सा भी तनाव नहीं रहे। तो ये था साथियों आप सभी के लिए important updates. Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1. इसी प्रकार हायर एजुकेशन से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक करें। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1.